करन सर के बारे में अगर बोलना है तो एक I.S. आफिसर जो इस व्यवस्ता के खिलाफ दिक्कार के तोर पर अपना रजिगनेशन देता है और उसके बाद जनता के साथ जुड़कर उनके साथ एक रूप होकर इस मूव्मेंट को आगे लेके जाने का काम करन सर ने किया है C.N.R.C. के वक्त में हमने देखा है उने कि वो पूरे भारत में घूम रहे थे और B.J.P. और R.S.S. के खिलाफ C.N.R.C. के खिलाफ एक बड़ी लड़ाई में वो शामिल थे तो मैं रिक्वेस्ट करूगी कनन सर से कि वो अपनी बात रखे सबसे पहले में माफी चाहूंगा कि थोड़ा लेट हो गया इसमें मोधी जी का कोई हाथ नहीं था थोड़ा ओला लेट हो गया था मंच में बैठे सभी महान विक्ति आप मंच में ना बैठे के सारे महान विक्ति आप सबको मेरा जही दी आज के दिन सबसे पहले में अलगार परिशक को अबनेंदन करना चाहूंगा कि दुबारा इसको रिवाइब करने का जो निरनाय लिया उस बात को उस जश्वा को उस निरनाई को मैं अपने इंदन करना चाहूंगा क्योंकि जब पहले बार हुआ था उसको रोकने का जिस तरीके से हर एक स्ट्रगल को रोकने का दो तरीका है एक होता है स्टेट वाइलेंस जो पुलीस को यूज़ करके किया जाता है एक होता है नौन स्टेट वाइलेंस जो एक दूसरी सेक्शन के लोगों को बोलता है कि आपस में आप लड़ लो ये दोनों वाइलेंस इस्तमाल किया गया था वो दोनों वाइलेंस इसे इस्तमाल किया गया था साइलन करने के लिए यह वैलन्स का इस्तमाल साइलन्स के लिए था धीन साल के बार या चान साल के बार इस अलकार परिश्ट से यह कहना चाते हैं कि हम साइलन्स नहीं होंगे चाहे आप स्टेट वैलन्स इस्तमाल करें चाहे नौन स्टेट वाइलेंस के इस्तमाल करें एक और बात कहीं बार उने सुनते हैं कि ये सरकार फासिस्ट है मैं समझता हूँ कि फासिस्ट बनना चाहता है पर है तो बेपूफ कि उन्होंने जो भी सरकार से सवाल पूछते हैं उनको जैसे गड़मनेगी का एक नाम लेना शुरू कर दिया तो अगर माद लो आपने जैन्यू या जामिया में पड़े हुए बच्चे हैं सरकार से सवाल पूछे तो आप हो गया तुकड़े तुकड़े गया और पड़े लिखे हैं और शहर में हैं अच्छे पड़े लिखे लोगे और शहर में रहते हैं और सरकार से सवाल पूछने हैं तो अर्बन नक्सर और गरीब है सवाल पूछा तो प्रोपर नक्सर और अगर मुसल्मान होके सवाल पूछे तो जिहादी आतंगवादी अगर स करदार सवाल पूछे तो खलिस्तानी जितने से लोग सरकार से सवाल पूछते हैं उन सब को उन्होंने एक नाम दे दिया है तो मैं आज आके एक मिनिट के लिए सोच रहा था कि क्या बुलाओं कि मेरे प्यारे देश-द्रोहियों अर्बंदक सिलियों तुक्ड़े करकार के इसाब से आप सब काम है यह ओलोड़े मेरा भी जैए हम पर हिंदू होके सवाल पूछा तो पहले तो यह होता है कि तो कैसे सवाल पूछ सकता है जरूर देश-द्रोही होगा इसे अलावा तो सवाल पूछ दे सकते हैं यह पर यह नहीं समझते कि यह बेवकूफ इ इसलिए वह आतंगी है जिवादी है देश-द्रोही है ठीक अब आठ लोग उने मान लिया उसके बाद एक बच्चे थे स्टुडन्स थे मान लो एक है उसके सवाल पूछा तो उसको बोला यह तुक्डे-तुक्डे-द्यान है बाकी सब लोगों को बोला कि यह तुक्डे- एक और आपने बोला है कि अभी जिस तरीके से हर्याना में किसा पंजाब और रुतर-प्रदेश में किसानों के आधोलन हो रहा है उनको जाट या किसान किसी को भी उनको भी कहने लगया पांची लोग लग लचे है यह डिमिनिशिंग रिटर्न का गेम है इनको लगता है इ इसलिए मुझे लगता है कि यह बेवखू है यह एक यह ट्रिक को बार-बार यूज़ करके जा सकता है इसका कुछी लोग कैसे लगता है सबसे पहले आज की दिन मैं बहुत सारे डिफरेंस में थोट्स होंगे बट मैं अपना रस्पेक्ट पे करना चाहूंगा हमारे मादमा डांदी जिनका आज डेथ तो नहीं कह सकते है जिनका मर्डर किया गया था जिनके उपर टर्रेस्ट अटा कह सकते है कि जो हुआ था वो चिंता आज भी है जारी है पर उनसे लड़ने वाला चिंता भी आज भी जारी है और रोहित वमुला को, जिनको मैंने जब सर्वीस में रहते हुए तमी नहीं पड़ा था, पर सर्वीस से चोड़ने के बाद ऐसे चाते हुए पड़ा, और एक संटेंस था जो उन्होंने लिखा था, कि where the existence of an individual is reduced to immediate identity, मतलब एक उसके बहुत शांदार तरिके से अरंदिदिरोई मैंने बताया, तो उसमें मैं नहीं जाओंगा, पर अगर वो रहते हैं, तो कितने ज़्यादा ऐसे intellectual discussions होते हैं, यह कभी हम भी सोचते हैं, कि कितना ज़्यादा एक thought leadership को हमने मिस किया है, उनको भी उनका बहुते wishes का भी आज का दिन है, मैं का सवाल पूछना चाहता हूं, आप अपने आपको प्रजा मानते हैं कि नागरिक, प्रजा की नागरिक, नागरिक, पक्ता, मैं जब नागरिक अगर होते हैं, तो सवाल जरूर पूछते हैं, रजा है, तो चान के कोन हैं अभी हमारी politics में, इंडिन politics में चान के कोन है, बिक्तुल बोलिये, अंग, अमिच्छा, शरत पवार, और कोई, अच्छान के होना चाहिए के हमारी politics में, क्यों नहीं, चान के थे जब राजा और प्रजा था, और राजा प्रजावों को कंट्रोल करने के लिए तरीका बताते थे, कि ऐसे करो, सामदान, दंड, वेद, ये करके, प्रजा को कंट्रोल में कैसे रखना है, आज जन्ता को सरकार को कंट्रोल में रखना है, हम लोगकंत्र में हम प्रजा नहीं है, हम नागरिक है, कोई राजा भी नहीं है, किसी भी तरीके का चानकी की जरूरत नहीं हो नहीं है, हमें चाहिए ट्रांस्परेंट तरीके से जो हमें बताए, और स्मार्टनस नहीं पुल पिछने, अगर कोई MLA खरीत के सरकार बना सकते, उसमें तालीब जाना हमारा काम नहीं है, क्योंकि हम अपने आने वाले पिड़ी को बता रहे हैं, भुचुभी करके, जीत हासिल करो, इसी में वावाई है, ना सच्चाई में हैं, ना सही रस्ते पे हैं, कि कोई भी जो हमें बढ़ाता था, वो सब में कोई माइना ले रहता, पैसा, धंकी, कुछ भी करके, जीतो, जीतना जाला जरूरी है, यह हम बता रहें, कि आप यह बताना चाहते हैं अपने बच्चों को, मैं नहीं बताना चा जाता है कि हम प्रजा है इस देश ने, हम नागरिक है, पर नागरिक बन नहीं पाए, आजाली मिलें, पर नागरिक नहीं बन पाए, नागरिक ता शायद है, पर फिर भी नागरिक नहीं बन पाए, अगर आप नागरिक बन के, मान लीजी यहां से आप निकल गए अभी, दो क्या करोंगे साइट से कटने के कोशिश करेंगे और थोड़ा साइट जूर जाने के कोशिश करेंगे किसका देश है हमारी देश आपने कुछ गलती किया है जा रहे थे किसे ने सवाल अगर हम नागरिक होते तो सवाल पूछते कि क्यों कर रहे हुए पर अपने बोलते हैं नागरिक नहीं है अभी परजाई है हमें डर है प्रशासन से डर है राजावों से डर है सारे के सारे राजाई है सिर्फ एक मोदी नहीं है हर लेवल पर मोदी बेठे है यह तो छोडिये मोदी से जिससे सवाल पुछते हैं अपने पटवारी और तलाडी से सवाल पूछने से डरते हैं। तैसिदार से पूछने से डरते हैं। मैं जानता हूं। जिस जिले में मैं कलेक्टर था, वहां कुर्सियां के बाहर। और ऐसे लोग हमारी ओफिस में आते थे, पिछले साल 2019 की बात कर रहा हूं है, जो कुर्सियां में बैठने के लिए तयार नहीं थे, उनको बताएं कि प्लीज कुर्सियां में बैठे और नहीं बैठ दे थे, क्यों। उनके देश, उन्होंने जो पैसे दिया है, वो तनका लिके में नौकरी करना हूँ आपे। उन्ही के पैसे से खरीदा हुआ गुर्सियां पर अपने आपको उस गुर्सियां में बैठने लायग नहीं समझते हैं। कैसे नागरिक बोल सकते हैं मखने आपको। ये देश किसी ओफिसरों की राजने तिक नेता हूं कि अच्छाई से नहीं चाहिने वाली है। नागरिक जब अपना अधिकार अपनी हाग से लड़ते जेंगे तब ये देश रखते रहने वाली है। और यहां पर सवाल पूचने का किसी से भी हो। और यह सरकार भी जाना, मैं समझता हूँ कि सरकार भी जाना है। जिनको यह लूटियंस गया कहते हैं या 10-15 किसी लोग है जो सवाल पूचते हैं जिनकी बोलने की आजादी है। पिचासी किसी लोगों को तो बोलने की आजादी तबही नहीं थी। प्रदान मंत्री तो छोड़ो, मैं वो ही कहा, अपकी जो इमिलियेट कॉंसर्बल से सवाल पुछने करें, आप ये आजादी नहीं, प्रदान मंत्री तो बहुत दूर की बात है, है क्या, ये जर्णी, प्रजास से नागरिक तक की जर्णी, वो इस देश के लिए सबसे बड़ प्रजास है, वो जर्णी मैं समस्ता हूं के सबसे ज़्यादा में, पूर्न जर्णी है, जो हमें इस देश को करना होगा, मैं एक और छोटी सी इंटरस्टी कहानी सनाता हूं, एनर्सी सीय के मोमेंट में कही बार, कही जगा गया, तो ऐसे आलिगड में भी एक बार जाना गॉल एर में फंक्षिन था, तो गॉल एर से ओल आउट सेशन करके जैसे यहां आए, वैसे आलिगड जा रहा था, तो आलिगड में मेरा नो एंट्री का ओर्डर उन्होंने पास कर दिया, पर आगरा के बोडर पहुंचे आ, मध्यपद्देश वाला, तो करीबन साथ साथ स और वो दर्वाशा कुल के भागे है, और में अंदर, वो अपना फोन डेख रहे है कि यह है कि जिसको अरश्ट करना था, जिसको डिटेंट करना था, मैंने बोला हां में ही हूँ, उसके बाद खेर काफी चीजे होई, लास्ट में उनने एक जीडी एंट्री दिखाए, अलिगर लेकर जाने वाला था दंगा करने के लिए, और मैंने पूछा, एस पी था, कि सच लिखा है कि जूप लिखा है, बोला सर वो तो से देखेंगे, इंस्पेक्टर देखेंगे, तो निकल लिए, थैंक्फुली, एस डेम ता मैंने बोला, एस पे तो फिर जेली कर दो, मैं निकलूगा नहीं, मैं तो फिर बॉंड पे भी साइन नहीं करूंगा, जेली ले जाओ, ये हिम्मत कैसे हुए, इतने जरे आम जूट लिखने के, हिम्मत कैसे है, वो जानते हैं कि जूट लिखा है, डॉक्टर कफील खान का अरस्ट आप जानते हैं, उसको जब उनको ज आरस्ट कियाता है, कोई भी रीजनवल आदमी इनको आरस्ट नहीं कर सकता है, अगर कोई रीजनवल आदमी आरस्ट नहीं कर सकता, तो ये आरस्ट क्यों हुआ, ये सवाब भी पूछने का जिम्मदारी था जुडिशरी का, अगर जुडिशरी ये सवाब पूछते, कि इसक अभी जुडिशरी का डर खतम हो गया यह वापस कोई यह अधिकार हमें देने वाला नहीं है किसी को भी आफिसर अच्छे हो सकते हैं वो अधिकार को अच्छे काम के लिए उसकर सकते हैं या सरकार सरकार उसको अच्छे काम के लिए उसकर सकते हैं बुरे काम के लिए उसकर सक पर अपने पावर, अपने अधिकार अगर जन्ता क्या है यह नहीं करने वाद है। अपने पैसे आता है ना, उनको सिलिंडर मिलता है ना, टोइलेट मिला है ना, पानी है की नहीं वालग बात है, पर पानी नहीं मिला यह पूछने के लिए तो अधिकार चाहिए। इसमें लोग बाहर निकल के बोलें नहीं, यह सिर्फ नागरिक्ता हमसे ना चीने उसकी लड़ाई नहीं थी। नागरिक है हम यह बताने वाले लड़ाई थी। हम उनको यह कह रहे थे कि हम नागरिक है। चाहिए आप कुछ भी करें, हम अपनी हक लेके रहेंगे, हम अपनी बात रहेंगे। जो सवाल हमें बूसना है, हम वो बूसके ही रहेंगे। इस्लामिक टर्रिज्म बोलके हमने शिरू किया था एक टाइम। इस्लामिक टर्रिज्म की कहीं सारे एक्जांपल्स भी हमने कहीं बहुत बताया। पर नीचे आते आते, वो मुसल्मान के खिलाफ नफरत में आ गया। कि हर मुसल्मान आतनवादी हो सकता है, ऐसे आगया। मेरे डर यह है, कि हम जब एक ब्राह्मन वाद की बात repeatedly कहते हैं, तो जैसे ही Islamic terrorism की उपर हम कोल गया, ultimately मुसल्मान के खिलाफ नफरत में आ गया। ऐसे ही एक दूसरे इंसान कोई भी हो, ब्राह्मन वाए एक्सवाई हो, वहाँ पर उनकी नफरत में जाये, ऐसे होना नहीं चाहिए, यह मेरा दॉट है, पर यह मन्स के समझ भी मेरा क्राव। शायद मैं गलत हो सकता ह। क्योंकि एक गलत आइडियोलोजी से अगर हम लड़ रहे हैं, और उसमें वापस उसका सोलूशन में थी, किसीने किसी को एक्स्क्लूड करके अगर हम लड़ रहे हैं, तो इस देश को एक साथ होके आगे लेके जाना मुस्किल होगा। पता नहीं, आगे हो सकता है। आज तो और रिलेशन ऐसा है कि एक उपर है इसले कुछ वरक नहीं पड़ता, पर कल चेंज होगा तो क्या होगा पता नहीं। मैं जब कैलवन वाली incident हुआ, तो UPSC क्लियर हुआ है, IAS वगरा हुआ है, पर उसके बावजूद अगर कोई मुझसे बूस्ता उस दोरान की बेजिंग कहा है, चाइना का, तो मुझे पता नहीं था। embarrassment feel हुआ कि हम पाकिस्तान पाकिस्तान इतना लंबे time करते रहते हैं, पर जो कि जो actual हमारी enemy है, जो इतने ताकतवर है और हमारे उपर अपजावी करने का कोशिश कर रहें, उनके बारे में हमें बहुत कम पता है, सिर्फ सरकार को नहीं, जनता को भी बहुत कम पता है, तो पिछने चे मेने से काफी Chinese बढ़ रहा था, Mandarin, उनकी language, कोशिश कर रहा था कि क्या है, उनकी thought process क्या है, आज की लड़ाई तो है, पर आज की साथ साथ अंदर की लड़ाईया भी है और बाहर की लड़ाईया भी है, ऐसा नहीं है कि सिर्फ हमारे कोई अनिमी नहीं, ऐसा नहीं है, वो पढ़ते-पढ़ते एक कहानी, एक Chinese story आया, वो एके में अपना बात खत्म कर रहा है, एक लड हो गया, बहुत बरानी कानी है, उसका कुछ भी नहीं हो रहा है, कोई भी संपना उसका पुड़ा नहीं हो रहा है, तो एक गुरीजी टाइप वहां पे जो भी Chinese में गुरीजी जित पे कहते है, उनके पास गया, जो भी, elderly person के पास गया, और उनसे जैसे पूस्तर लग गया तो उन्होंने बोलाए कि नहीं, सवाल पूछने से पहले, आप थोड़ा पानी गराम करें, मेरे लिए पानी बोल करके लेया, तो उचले गे अंदर किचन में, तो देखा बहुत बड़ा बरतन है, पुरा पानी भरा हुआ है, बहुत छोड़ा सा चूला है, और लगडी खे है, तो फिर जाकर 230 गेंडे सिर्फ लगडी कटा किया, लगडी कटा करने के बाद वो आया, आने के बाद उन्होंने उसको बोल किया, तीन चाल गंडे के बाद एक गलास पानी उसमें से लेखे उनको दे दिया, तो उनोंने पूछा कि मैने तो एक ग्लास पानी ही मागा था, इतना टाइम को लगा, तो वो लड़के न कहा कि दिखे, दो ओप्शन था मेरे पास, कि मैं पानी पार भीतो, और जितना ये ग्लास के लिए उतना ही बर्तन में रखो, या कि मैं उतना लगड़ी कटा करो कि जित कि जब लगडी कटा करने जा रहे हो तो पानी गरम है कि यह मत देखना है क्योंकि जब लगडी कटा कर रहे हो तो आपनी पानी गरम करना शुरू नहीं किया है हुआ मैं खूँ किया और इमेडली उसका रजलेट क्यों नहीं आ रहा है उसका रीजल्ट अभी अभी क्यों नहीं आ रहा है और कहीं बार इसलये हमने वह पाने की पीद kidney देतंे तो जो जो जनेरेशन है, देश कतम नहीं हो रहा है, तो भी कतम हो रहा है, ना आगे अगर दुबारा आए तो भी कतम हो रहा है। इंडिया विल आविव मोदी और इस देश को दूनिस, उसमें कोई डाउट नहीं है। नेक्स जडरेशन विलाग तो रीपिट। लोट अवस विलाग तो साथ आश्किन कुस्टिंस, हमें सवाल पूसना होगा और इस देश को दुबारा बनाना होगा। पर तब इस पेशन नहीं होना है। पेशन के साथ लगड़ी कटा करना होगा और हम करेंगे और पानी भी बोल करेंगे। धर्यवाद जैहन जैदे।